देश और दुनिया की इस नई जेनेरेशन को एक प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है जिसका नाम है इंजाइटी कई लोग इंजाइटी को डिप्रेशन से मिक्स कर लेते हैं और कंफ्यूज हो जाते हैं और इसको एक बड़ी बिमारी की तरह लेने लगते हैं साथ इसाथ वो अपने बच्चों को इसके बारे में नहीं बताते हैं इसलिए अगर कभी भी उनकी बच्चों को इंजाइटी अटाक्स आते हैं तो वो उन्हें संभाल नहीं पाते उन्हें समझा नहीं पाते देखिए anxiety होती है एक प्रकार की घबराहट जब आप किसी situation में हो और वहाँ आप घबरा जाए आपकी सासे तेज चलने लग जाए आपकी जो blood pressure है वो बहुत तेज हो जाए तो उसे anxiety कहते हैं और ये आजकल के बच्चों में बहुत आम देखा जा रहा है एक स्टार्ट आया था कि 10 से लेकर 21 साल तक के भारतिय युवाओं में हर चौथे इंसान को चाए वो लड़का हो या लड़की anxiety की प्रॉब्लम है और लड़कियों में ये प्रॉब्लम जाबा common देखी गई है लेकिन इसके बारे में अभी भी कोई जादा बात करता नहीं है देखी anxiety को दूर करने के लिए सबसे पहले तो आपको long breathing exercise करनी चाहिए जब भी आपको गबरहट होने लगी आपकी heart beat तेज होने लगे तब ही आप relax हो जाएं और लंबी सासे लें अगर कोई दिक्कत या कोई तकलीफ चल रही है तो किसी दोस्त या रिस्तेदार से बात करें अपने मलन को हलका करने लेकिन देखिए depression ही कैसा state होता है जब आदमी बिल्कुल दुखी हो जाता है उसका दिमाग काम करना बन कर देता है लेकिन जब किसी को anxiety attack आता है तो उनका blood pressure उपर नीचे हो जाता है heart beat तेज हो जाती है सास लेने में तकलीफे शुरू हो जाती है और ये बढ़ती ही जाती है problem फिर इसके बाद crucial anxiety attacks भी आ सकते हैं अलग अलग stages होती है anxiety attacks के तो अगर आप इसको पहले stage पर पकड़ के ही रोक देंगे तो ये आगे नहीं बढ़ेगी लेकिन anxiety ना हो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं देखिए कोई ना कोई sports खेलना शुरू कीजिए sports खेलने से आप anxiety से दूर रह सकते हैं ऐसा इसली है क्योंकि sports खेलने से एक तो आपको breath control आ जाता है और साथ ही साथ आपका mind और जादा relaxed हो जाता है दूसरा है कि आप अपने दोस्त बनाईए आप अपने रिस्तेदारों से दोस्तों से दिल खोल के बाद कीजिए और आज कल के parents की ये जिम्मेदारी बनती है कि उनके बच्चे किसी से घबराए ना और अगर कोई भी बात हो वो आके उने बता सके ताकि वो कभी भी anxious ना फील करें लेकिन तीसरा सबसे बड़ा जो step में आपको बताने वाला हूँ अगर आपके बच्चे को anxiety होती है और वो आपसे ऐसी complete करता है आप खुद देखते हैं तो देखिए डॉक्टर के पास जरूर जाहिए ठेरेपिस्ट के पास जरूर जाहिए ये कोई दिमागी बिमारी नहीं और इसको क्योर किया जा सकता है बहुत ही easily अब खाने कौन सा खाना है जिससे anxiety ना हो देखिए अगर आप non-vegetarian है तो fish जरूर खाईएगा क्योंकि fish खाने से काफी फरक पड़ता है anxiety पे जो breath levels है वो normal हो जाते हैं लेकिन अगर आप vegetarian है तो green vegetables and citrus fruits जिन भी fruits से vitamin C मलता है lemon हो ग अब हम ऐसी बड़ी खबरों के लिए बने रही है इंडिया निउस के साथ